अगर फ्रेंड्स आपके पास आईटेल का P40 और करना है आपको इस फोन में screen recording, तो इस वीडियो में आज आपको बताऊंगा इस फोन में अगर screen recording करते हैं तो कैसे कर पाएंगे। इस फोन में screen recording करने के लिए बाय डिफॉल्ट बहुत अच्छा फीचर मिलता है, तो उसको आप पहले ऐड करेंगे, जिसके बाद उसकी मदद से आप screen recording को कर पाएंगे। तो सबसे पहले कंट्रोल पैनल को कुछ इस तरह से ओपन कीजिए, यहाँ पेंसिल आइकन पर क्लिक कीजिए, यहाँ आपको screen recorder देखने को मिलेगा, इसको ऊपर की ओर ऐड करना है, जिसके लिए आप पहले प्लस के आइकन पर क्लिक कीजिए, ये ऑटोमेटिकली ऊपर ऐड हो जाएगा। बैक बटन को प्रेस कीजिए, आप screen recording भी setting भी कर सकते हैं, जैसे कि इस पर टैप एंड होल्ड करेंगे तो कुछ इस तरह से ऑप्शन खुल जाएंगे। यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएंगे जैसे कि आप ऑडियो रिकॉर्ड किस टाइप की कराना चाहते हैं, सिस्टम की तो ऑन रहने दीजिए, अगर आप जो बोल रहे हैं वो रिकॉर्ड करना है तो इसको ऑन कर लीजिए, आप जो बोलेंगे वो भी रिकॉर्ड हो जाएगा। इसके अलावा आप जब हम screen recording करेंगे कहाँ कहाँ हमने टैप किया था उस फीचर को भी ऑन करना चाहते हैं तो इस फीचर को ऑन कर लीजिए। आप जहाँ जहाँ टैप करेंगे screen recording समय तो वो आपको screen recording में देखने को मिलेगा किस किस टाइम आपने किस जगह से टैप किया था। इस तरह से आप ये setting कर सकते हैं। अब इसके अलावा screen recording आपको करना है तो यहाँ पे अपने कंट्रोल पैनल को ओपन कीजिए और इस screen recorder पर क्लिक कीजिए। फिर से आपको वही ऑप्शन दिखेंगे जो कि आपको setting मैंने अभी बताई थी, तो यहाँ से ऑन ऑफ बाद में भी आप कर सकते हो। स्टार्ट पर जब आप क्लिक करेंगे तीन सेकंड का टाइमर स्क्रीन पर आएगा और यहाँ पे screen recording आपकी चालू हो जाएगी। तो इस तरह से screen recording आपकी चालू हो जाती है। सेव कर सकते हैं, इस नोटिफिकेशन को कहीं भी रख सकते हैं। इसको सेव करना चाहते हैं तो इसी आइकन पर क्लिक कर दीजिए, आपकी screen recording इस फोन में सेव हो जाएगी। तो इस तरह से कर पाएंगे इस फोन में आप screen recording को। I hope आपको वीडियो काफी ज्यादा अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.